जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और कार्टोग्राफी, देखो कल हमने बिल्कुल डिसाइड किया था कि ज्योग्राफी के हम पर डे दो क्लास लेंगे और एक दो बजे और एक शाम को साढ़े सात बजे। लाइव होनी थी लेकिन आज लाइव नहीं हो पाई। दोनों की दोनों क्लास आज हो रही है लेकिन अकॉर्डिंग टू टाइम नहीं हो पा रही है, तो उसके लिए I am sorry. बाकी अब मैं पूरी कोशिश करूँगा अकॉर्डिंग टू टाइम बिल्कुल लाइव लेने का और पर क्लास एक घंटे की करने की, क्योंकि अब हमें बिल्कुल सिलेबस को कंप्लीट करना है और बहुत स्पेशली तरीके से फोकस करते हुए हमें स्टडी कंप्लीट करना है और सिलेबस को कवर करना है। तो जो पिछली वाली क्लास थी उसमें मैंने दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाया था। एक तो आपको हीदर ग्राफ, क्लाइमोग्राफ, डेसीमेट्रिक मैप, ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ा दिया था। क्लाइमोग्राफ को मैंने बहुत अच्छे से समझाया था आपको, और क्लाइमोग्राफ में मैंने आपको बिल्कुल डायग्राम बना के किन, मगी, रो और स्कोचिन, इन चारों को भी मैंने समझा दिया था, यहाँ पर मैंने बता दिया था। अब आपको रिवाइज करना है, बिल्कुल चीटिंग नहीं करोगे, वो बिल्कुल पहले वाले रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग आपको बिल्कुल भी चीटिंग नहीं करनी है। और आपको बताना है कि क्लाइमोग्राफ में यहाँ पर आप किसको रिप्रेजेंट करोगे और यहाँ पर आप किसको रिप्रेजेंट करोगे। हीदर ग्राफ में यहाँ पर आप किसको रिप्रेजेंट करोगे, यहाँ पर किसको रिप्रेजेंट करोगे, और अग्रोग्राफ में यहाँ पर किसको रिप्रेजेंट करोगे और यहाँ पर किसको रिप्रेजेंट करोगे। क्लाइमोग्राफ कौन से ग्राफ से समरूपता रखता है, क्लाइमेटोग्राफ और क्लाइमोग्राफ में कौन सा अंतर है, ओगिलवी का अग्रोग्राफ कब दिया गया था, अग्रोग्राफ सबसे पहले किसने दिया था। ये ऐसे कुछ क्वेश्चन हैं जिनको आपको याद करना चाहिए, आपको याद होने चाहिए। डेसीमेट्रिक मानचित्र का हम प्रयोग किसके लिए करते हैं, समान घनत्व वाले स्थानों को मिलाने के लिए कौन सी रेखा का प्रयोग किया जाता है। तो ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, क्वेश्चन हैं जिनका हमें पता होना चाहिए और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो पिछली दो क्लासों को मैंने यहाँ पर आपको रिवाइज करवा दिया है। क्लास लेने से पहले आप इन क्वेश्चनों का आंसर ज़रूर दें, ठीक है, अपने दिमाग में एक बार ज़रूर रिपीट करें कि इनका आंसर क्या होगा। अब हम शुरुआत करते हैं विमीय आरेख का, जिसको डायमेंशनल डायग्राम बोलते हैं। इसके लिए कुछ ज्यामितीय आकृतियों का, देखो विमीय आरेख होता है ना, इसके लिए कुछ ज्यामितीय आकृतियों का प्रयोग किया जाता है, कुछ विमाओं का प्रयोग किया जाता है। जैसे दंड, दंड कुछ इस तरीके से होता है, आयत कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है, इस तरीके से होता है, वर्ग कुछ इस तरीके से होता है, घन वृत्त कुछ इस तरीके से, बिल्कुल गोला होता है वृत्त, एक बिल्कुल परिधि के अकॉर्डिंग बनता है, ये गोला है, ठीक है। तो इस तरीके की आकृतियों का प्रयोग किया जाता है। जो विमीय आरेख होता है उसमें हम दंड, आयत, वर्ग, घन, वृत्त, गोले आदि का प्रयोग करते हैं।
कोई भी ज्यामितीय आकृति के अधिक से अधिक तीन विमाएं होती हैं। ये मैं आपको पिछली वाली क्लास में भी बताया था, यहाँ पर भी बता रहा हूँ कि ज्यामितीय आकृति के मैक्सिमम केवल तीन विमाएं होती हैं। ठीक है, एक विमीय है, दो द्विविमीय है और त्रिविमीय है। ठीक है, अब आप बोलोगे कि सर जब हम वर्ग बनाते हैं तो इसमें टोटल चार विमाएँ आ रही हैं, चार भुजाएँ आ रही हैं, फिर आप तीन विमाएँ कैसे बता रहे हो? देखो यहाँ पर आधार, लंब और कर्ण तीनों काउंट होते हैं। ठीक है, तो इस आधार पर एक विमा, दो विमा और तीन विमा, ये टोटल इसकी तीन डायमेंशन हो गई। यहाँ पर हम पढ़ते हैं जो सबसे पहले मिश्रित दंड आरेख, ठीक है, कंपाउंड बार डायग्राम। इसके द्वारा आंकड़ों का कुल योग एवं उनके विभिन्न भागों को प्रदर्शित किया जाता है। जो मिश्रित दंड आरेख होता है ना, इसके द्वारा क्या किया जाता है, आंकड़ों का कुल योग और उसके विभिन्न भागों को प्रदर्शित किया जाता है। इसे अंतर्विभाजित दंड आरेख भी कहते हैं। अब मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। आंकड़ों का कुल योग और इसको विभिन्न भागों को प्रदर्शित कर दिया जाता है। इसमें इसको बहुत सारे सब डिवीज़न में डिवाइड कर दिया जाता है, बिल्कुल छोटे-छोटे दूसरे भागों में डिवाइड कर दिया जाता है। आंकड़ों का टोटल योग, सपोज that आंकड़ों का टोटल योग एक अमाउंट है फिक्स, ठीक है, ये एक अमाउंट है, लगभग हमने पाँच सौ रुपये, पाँच सौ मान लिया, ठीक है, ये टोटल योग है। अब इसको आपने क्या किया, अलग-अलग भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है, इस तरीके से दंड बनता है। इसको आपने अलग-अलग भागों में डिवाइड कर दिया। इस पूरे दंड की वैल्यू थी पाँच सौ या छः सौ मान लेते हैं हम, और इसको आपने तीन पार्टों में डिवाइड कर दिया, दो सौ, दो सौ, दो सौ, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मिश्रित दंड आरेख हो गया कि इसमें एक दंड में बहुत सारे दंड मिले हुए हैं, इसलिए आप इसको क्या कह सकते हैं, मिश्रित कह सकते हैं, कंपाउंड कह सकते हैं। इसको अंतर्विभाजित कहते हैं। इसको अंतर्विभाजित क्यों कह रहे हैं, देखो ये एक दंड आरेख था, इसकी हमने वैल्यू 600 मानी थी, इसको हमने तीन भागों में डिवाइड कर दिया, 200, 200, 200। तो ये क्या है, अंतर्विभाजित है, एक दंड है जो तीन भागों में डिवाइड है, ठीक है। फिर हम थोड़ा आगे चलते हैं, द्विदिशा दंड आरेख। यदि पदमाला में धनात्मक एवं ऋणात्मक दोनों ही प्रकार के आंकड़े दिए गए हो तो उसे हम द्विदिशा दंड आरेख कहते हैं। ये एक कोई दंड है, ठीक है, यहाँ पर हमने जीरो वैल्यू मानी, इससे हम माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, पहली कंडीशन ये ऋणात्मक कंडीशन हो गई। इससे हम प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार, प्लस पाँच, ये प्लस वाली कंडीशन हो गई, ठीक है। तो जब एक ही दंड में आपको ये दोनों स्थिति देखने को मिले, धनात्मक भी और ऋणात्मक भी, तो ऐसे दंड आरेख को आप क्या कहोगे, द्विदिशा दंड आरेख बोलोगे। एक ऋणात्मक दिशा हो गई, एक धनात्मक दिशा हो गई, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव।
ठीक है, तो इस तरीके के दंड आरेख को आप क्या कहोगे, जिसमें नेगेटिव नंबर भी होता है और जिसमें पॉजिटिव नंबर भी होता है। ठीक है, तो उसको आप कहोगे द्विदिशा दंड आरेख। इस प्रकार दो परस्पर विरोधी गुणों वाले समंकों को प्रदर्शित करने के लिए इस दंड चित्र का प्रयोग करते हैं। भाई लोगों, एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, एक साइड एक ही ग्राफ में यदि हम नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों को दिखा रहे हैं, प्लस और माइनस, धनात्मक और ऋणात्मक दोनों वैल्यू को दिखा रहे हैं, तो धनात्मक वैल्यू ऋणात्मक वैल्यू के अपोजिट हो गई और ऋणात्मक वैल्यू धनात्मक वैल्यू के अपोजिट हो गई। तो जब हम किसी एक दंड आरेख के द्वारा धनात्मक और ऋणात्मक या दो परस्पर विरोधी समंकों को प्रदर्शित करते हैं, दो परस्पर विरोधी आंकड़ों को रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे, द्विदिशा दंड आरेख कहेंगे। ठीक है, जैसे मैं एक बहुत प्यारा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये हम एक ग्राफ बनाएँ, भारत का ग्राफ है ये, ठीक है, भारत के किसी भी वस्तु को रिप्रेजेंट कर रहा है। सपोज that हम बात, बात कर रहे हैं, लोहे को रिप्रेजेंट कर रहा है ये। भारत क्या कर रहा है, लोहे का एक्सपोर्ट भी कर रहा है और लोहे का इंपोर्ट भी कर रहा है। जो सामान एक्सपोर्ट कर रहा है उसको हमने किससे दिखाया, प्लस से दिखाया, और जो सामान वो इंपोर्ट कर रहा है उसको हमने माइनस से दिखा दिया। ठीक है, भारत एक चीज़ भेज रहा है, सपोज that Bharat ने डील कर ली कि भाई तुम मेरे को पेट्रोल दो, मैं आपको लोहा दूंगा, मैं आपको तांबा दूंगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, एक साइड जा रहा है सामान, एक साइड वापस आ रहा है। तो एक ही ग्राफ के द्वारा दो प्रकार के डाटाओं को प्रेजेंट, रिप्रेजेंट किया जा रहा है। एक साइड आप निर्यात कर रहे हो, दूसरे साइड आप आयात कर रहे हो, और इन दोनों को आप एक ही दंड आरेख के द्वारा रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो इसको आप क्या कहोगे, द्विदिशा दंड आरेख। दोनों दिशाओं में चल रहा है, एक साइड आ भी रहा है, दूसरी साइड जा भी रहा है। ठीक है, प्लस माइनस दोनों यहाँ पर अवेलेबल है, ऋणात्मक धनात्मक दोनों गुण यहाँ पर प्रेजेंट हैं। ठीक है, उसके बाद आता है बहुदंड आरेख, मल्टीपल बार डायग्राम। यदि पदमाला में स्थान एवं समय के अनुसार दो या दो से अधिक वस्तुओं के आंकड़े दिए गए हो तो उसे, तो उनके तुलनात्मक अध्ययन को बहुदंड आरेख कहा जाता है। ध्यान से सुनना, यदि पदमाला में, पदमाला का मतलब होता है यदि किसी भी ग्राफ में स्थान एवं समय के अनुसार, यहाँ पर सबसे स्पेशल बात ध्यान रखना कि जो मल्टीपल बार डायग्राम होता है उसमें स्थान और समय दोनों के बहुत वैल्यू होती है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं। यहाँ पर के अनुसार दो या दो से अधिक वस्तुओं के आंकड़े दिए गए हों। ठीक है, यहाँ पर दोनों बातें आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर स्थान, समय, दो या दो से अधिक वस्तुओं के आंकड़े, ये दोनों इंक्लूड है यहाँ पर। भाई स्थान कैसे, समय कैसे, ठीक है, जैसे भारत से अमेरिका जा रहा है कोई सामान, अमेरिका से भारत आ रहा है, पहली कंडीशन ये तो गया स्थान।
दूसरा स्थान, दूसरी कंडीशन हो गई समय, टाइम। भाई ऐसा तो है नहीं कि कभी एक फिक्स ड्यूरेशन, एक टाइम पीरियड होता है जिसमें एक्सपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट हो रहा है। आप कोई भी काम करते हो, एक्स वाई जेड, आप दुकान से कोई सामान भी खरीद के लेके आते हो तो उसका भी एक फिक्स टाइम पीरियड होता है, ठीक है। आपने कुछ भी खरीदा, अपने किसी भी रिलेटिव के लिए कुछ खरीद रहे हो, आप अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज करने के लिए फूल खरीद रहे हो, या एक्स वाई जेड आप कुछ भी प्रपोज कर सकते हो, केक खरीद रहे हो, कुछ भी, ठीक है। कोई अपनी गर्लफ्रेंड को देने के लिए आपने डम्मी खरीद लिया, बॉयफ्रेंड को देने के लिए आपने उसकी हैंड वॉच खरीद ली, कुछ भी। तो हर एक चीज़ का क्या एक टाइम पीरियड है और आपको वो याद भी रहता है, यार मैंने इतनी तारीख को मेरी गर्लफ्रेंड ने मेरे को ये गिफ्ट दिया था, उसको आप सद-, सदा दजा के रखोगे। तो वो क्या कर रहा है भाई, आपकी गर्लफ्रेंड ने आपको दिया तो आपके लिए क्या हो गया, वो इम्पोर्ट आया कुछ, आपने गर्लफ्रेंड को दिया गया कुछ, एक्सपोर्ट हो गया, इम्पोर्ट हो गया, ठीक है। तो ये वाली सिचुएशन होती है। तो यहाँ पर स्थान और समय दोनों को भी काउंट किया जाता है, साथ में दो या दो से अधिक वस्तु होती है। यहाँ पर एक वस्तु शामिल नहीं होती, ध्यान रखना। आप जो द्विदंड आरेख था उसमें आप एक वस्तु को काउंट कर सकते थे, ठीक है। जैसे, अ, केवल गुलाब के फूल को काउंट कर सकते हो, लोहे को काउंट कर सकते हो, पेट्रोलियम को काउंट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर कंडीशन है मल्टीपल। यहाँ पर आप किसी एक वस्तु को नहीं काउंट कर सकते, यहाँ पर दो या दो से अधिक होती हैं। आप वही एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं यहाँ पर, बिल्कुल पहले की तरह गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला, ठीक है। आपने अपनी गर्लफ्रेंड को एक घड़ी दिला दी, एक ड्रेस दिला दी, इसके अलावा कुछ एक और सामान दिला दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, एक ग्राफ बनाया कि भाई मैंने क्या क्या दिलाया उसको, उसमें आपने स्थान भी दिखाया कि वहाँ से मैंने दिलाया था, समय भी लिख दिया कि भाई उस तारीख को इतने बजे खरीदे थे, सामान गुलाब का फूल, ड्रेस, एक घड़ी, ठीक है। तो यहाँ पर दो कंडीशन है, पहला स्थान समय, दूसरा दो या दो से अधिक वस्तुएँ। भारत में स्त्री एवं पुरुष साक्षरता दर का प्रदर्शन, ध्यान रखना। यहाँ तक के तो मैं केवल आपको एग्जाम्पल समझा रहा था, लेकिन जो रियल चीज़ है ना वो है ये। यदि भारत में स्त्री और पुरुष के साक्षरता को दिखाना है, लिटरेसी रेट को दिखाना है, तो उसके लिए आप क्या करोगे, मल्टीपल बार डायग्राम का प्रयोग करोगे। अब आप सोचोगे कि सर इसमें कैसे हो रहा है, देखो मैं भाई मैं समझाता हूँ। भारत का हमने क्या बनाया, एक ग्राफ बना रहे हैं हम भारत का, उसमें हमने क्या दिखाया कि भाई राजस्थान का लिंग साक्षरता, पुरुष महिला साक्षरता, ठीक है, पुरुष साक्षरता 2011 में इतनी थी, महिला साक्षरता 2011 में इतनी थी, राजस्थान की 2011 की महिला साक्षरता इतनी थी, पुरुष साक्षरता इतनी थी। तो आपने एक ही ग्राफ में क्या कर लिया, स्थान राजस्थान को काउंट कर लिया, पुरुष महिला दोनों के डाटा को काउंट कर लिया, तो दो, दो प्रकार के डाटाओं का, दो या दो से अधिक आंकड़े, दो या दो से अधिक आंकड़े हो गए ना, पुरुष के भी हो गए महिलाओं के भी हो गए। इसके अलावा समय, समय 2011 की साक्षरता, 2001 की साक्षरता, उन्नीस सौ इक्यानवे की साक्षरता, ये टाइम पीरियड हो गया। स्पेशल स्थान राजस्थान हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, खुद स्वयं भारत भी एक स्थान है तो भारत हो गया, ठीक है। तो भारत में या विश्व में, आप जरूरी नहीं है आप भारतीय शब्द का यूज करें, आप विश्व का भी कर सकते हो, आप राजस्थान का भी कर सकते हो, ठीक है। जनसंख्या या स्त्री पुरुष साक्षरता को दिखाने के लिए, लिटरेसी रेट को दिखाने के लिए, साक्षरता दर को दिखाने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे, मल्टीपल बार डायग्राम का उपयोग करेंगे, ठीक है। यह आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। विभिन्न क्षेत्रों में कृषि फसलों एवं विभिन्न उद्योगों के उत्पादन या किसी क्षेत्र में विभिन्न वर्षों में परस्पर संबंधित आंकड़ों को प्रदर्शित करने के लिए आप फसलों के उत्पादन को दिखाना चाहते हो, आप इंडस्ट्री के प्रोडक्शन को दिखाना चाहते हो, तो इन सभी के लिए आप क्या करोगे, आप मल्टीपल बार डायग्राम का प्रयोग करोगे। क्यों? क्योंकि आप रिप्रेजेंट करोगे कि भाई जैसे कृषि का हुआ, उत्तर प्रदेश में गेहूं का उत्पादन कितना हुआ, मध्य प्रदेश में कितना हुआ, उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सर्वाधिक हुआ, कौन से जिले में न्यूनतम हुआ, 2011 में उत्तर प्रदेश में कितना पैदा हुआ था, 2012 में कितना पैदा हुआ, 2021 में कितना पैदा हुआ, 2022 में कितना पैदा हुआ। ये क्या है, यहाँ पर टाइम पीरियड है। इसी तरीके से इंडस्ट्री, आप यदि थोड़ा बहुत आपको पता हो तो आपको मालूम होगा कि जो इंडस्ट्री डाटा है वो भी जब हम इंडस्ट्री का बिल बनाते हैं तो उसमें सारी चीज़ें मेंशन की जाती हैं कि कब सामान आ रहा है, कहाँ से सामान आ रहा है, कहाँ सामान जा रहा है, कितनी तारीख को क्या आया, कितनी तारीख को क्या जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके के तमाम डाटाओं का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसे तुलनात्मक बार आरेख भी कहते हैं, इसको कंपैरेटिव डायग्राम भी कहते हैं। तो जो मल्टीपल बार डायग्राम था इसको कंपैरेटिव डायग्राम भी कहा जाता है। उसके बाद आता है पिरामिड आरेख। देखो पिरामिड आरेख को मैं कल पढ़ाऊंगा। पिरामिड आरेख सबसे पहली बात बता दूं यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट महत्वपूर्ण है ये। इसके आप जितनी लाइन खींचना चाहो उतनी खींच सकते हो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है, पूरी पूरी संभावना है कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो हाँ, और बाकी जो मैं क्लास ले चुका, क्लाइमोग्राफ, क्लाइमेटोग्राफ, फीदर ग्राफ, इसके अलावा इंटरनेशनल मैप, ओगिलवी का क्लाइमोग्राफ, ये ऐसे हैं जो आपस में कंफ्यूज करते हैं। Isoseismal, homoseismal, isotherm, isobath, isobar, isohaline, isoneph, isoneph, isohyem, ये सारी चीज़ें बिल्कुल कंफ्यूज करने वाली हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट है, पेपर में आने के पूरे पूरे चांस हैं, तो इसलिए इनको बार-बार रिपीट करते रहें।
2015, 16, 17, 18, 19, 20 इन साल का पेपर अगले <coughs> अगले तीन दिन में कभी भी हो सकता है। एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए किसी भी हाल में। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks, bye.